हेलो फ्रेंड्स, Suman ki bagiya में आप सभी का स्वागत है। और देखिए आज मैं बड़ा ही प्यारा सा सुंदर सा bolivianjew की जो मेरी hanging basket थी, ये रूट बाउंड होने की वजह से बहुत सारी, क्योंकि बहुत लंबी भी हो गई थी ये और सूख सी रही है, तो इसको मैं रिपोर्ट करूँगी और आप लोगों के साथ भी शेयर कर रही हूँ। देखिए उतार लिया मैंने अपनी bolivianjew की बास्केट, अपनी बालकनी में जो लगी हुई है मेरी hanging baskets उनमें से एक, और इसको मैं रिपोर्ट भी कर दूंगी। और जो पुराने वाला है, जो सूखा हुआ मटेरियल है, उसकी भी बात करेंगे, उसको मैं किस तरह से यूज़ करूंगी। देखिए एक तरफ ये सारा हरा भरा है और इस तरफ से ये सारा सूखा हुआ है, इसको मैं तोड़ रही हूँ सूखे हुए को। और देखिए इस तरह से, और ये जो हरा हुआ है, हरा भरा है, है अभी तक, इसको भी मैं तोड़ के अलग रख लूँगी। देखिए बड़ी इजीली कट जाता है, इसकी एक भी अगर आपको स्टेम मिल जाएगी तो भी आप प्रोपेगेट कर लेंगे, बहुत इजीली प्रोपेगेट हो जाता है ये, बहुत प्यारा लगता है ये बास्केट्स में। तो देखिए ये वाला तो मैं यूज़ करने वाली हूँ अभी, इसी बास्केट में फिर से इसको रिपोर्ट करूँगी। और ये जो सारा है इन सारे को मैं निकाल देने वाली हूँ, क्योंकि इसकी जो नीचे पॉटिंग मिक्स है उसमें भी ये पूरी तरह से रूट बाउंड हो चुका होगा। ये देखिए तो थोड़ा बहुत प्लांट्स की केयर, मतलब कई प्लांट्स तो ऐसे हैं जो अपने आप ही ग्रो होते रहते हैं, bolivianjew भी उनमें से एक है, लेकिन फिर भी जैसे कि इसमें रूट बाउंड हो गया था तो केयर करनी पड़ती है, इस तरह से थोड़ी बहुत प्लांट्स केयर तो मांगते ही हैं। सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अगर नहीं किया हो तो। देखिए ये मैं अपना लाई हूँ, कोकोपीट है और किचन वेस्ट से बनी हुई मेरी कंपोस्ट है। और ये मेरा एक, अ, टब रखा हुआ है जिसमें मैं मिक्स करती हूँ इसको, मिक्सिंग पॉट है मेरा ये। तो इसमें मैंने वो वाली भी जो, क्योंकि जो मेरी hanging basket में थी वो भी बहुत अच्छी थी मेरी, वो भी सारी कोकोपीट और कंपोस्ट ही थी, लेकिन मैंने थोड़ी फ्रेश भी इसमें डाली है ताकि प्लांट को फ्रेश मटेरियल भी कुछ खाद मिल पाए। तो देखिए अब मैं इसी को ही मटेरियल को इसको फिल कर लूँगी। bolivianjew को लगाना बहुत आसान है, एक स्टेम भी कहीं से मिलेगी ना तो वो भी ले आएंगे तो आपका बस, आपका तो गार्डन bolivianjew से भर जाएगा। तो देखिए ये मेरे तो सारी hanging baskets बहुत सारी अच्छे से ग्रो कर रही हैं और इसको मैंने भर लिया है अपने हैंगिंग पॉट को। और देखिए जो हरी भरी वाली bolivianjew थी इसको कुछ भी नहीं करना, बस मुझे इस तरह से इसमें रख दूंगी मैं। अगर हो सके तो इसके ऊपर भी थोड़ा सा पॉटिंग मिक्स डाल दीजिए, नहीं भी डालेंगे तो भी इसमें पानी देंगे और ये आराम से अपना, अपनी जगह अपने आप बना लेगी। और मैं इसको यहाँ पे रख देने वाली हूँ। हाँ, लेकिन जब भी रिपोर्ट करते हैं हमेशा बोलती हूँ कि पानी ज़रूर दीजिएगा, पानी देना मत भूलिएगा। मैं भी पानी दे रही हूँ उसी के चलते हुए, अपना जो मेरी hanging basket लग गई है।
और इंस्टाग्राम चैनल भी है Suman ki bagiya, उसको भी देखते रहिएगा और लाइक शेयर भी करिएगा वीडियो को। और देखिए ये मेरा पानी दे दिया। ये मेरी और भी एक बास्केट है जिसको मैं इसको भी करने वाली हूँ इसी तरह से रिपॉट, क्योंकि इसमें भी काफ़ी सूख गया, एक यहाँ भी लगी हुई है तो ये मैं दिखा रही थी।
पहले वाली कोई वीडियो मिले ना।
हाँ, ये आ गया मेरा सूखा हुआ जो मटेरियल था, इसको मैं किसी भी प्लांट में जहाँ धूप ज़्यादा आ रही होगी उस पर हम रख सकते हैं मल्चिंग के लिए, और इसमें काफ़ी ऐसी स्टेम्स होंगी जो कि रीग्रो कर जाएंगी प्लांट्स में और बहुत सुंदर लगेगा। चलती हूँ, bye friends, take care, happy gardening, करते रहिएगा।